हेलो एवरिवन आज का मौसम देख लीजिए कितना ज्यादा रोमेंटिक हो रहा है कितना ज्यादा पट्याला में तो ऐसा लग रहे हैं थंड आनी शुरू हो गई है पहन के नीचे बैठते ही कंबल ओटने का मन करता है तो आज हम आपको टूर कराएंगे अपने जो हमें प्वाटर मिले हैं ठीक है यह फ्रंट का डोर है यह इसका पहला रूम टेबल यह सब को हमने खुद टैगोरेश किया है वन्ना जब हम यहां शिप्ट वेते तो बहुत ही बेगार था बहुत ही जादा यह नीचे हमने गद् यह इसका पहला रूम है यह सब खुदी डेकोरेट किया है अब दूसरे रूम में चलते हैं यह पैशली तीन रूम दियों है यह बहुत अच्छा है यह हमारा बेड्रूम देख लेजिए यह कलमेरा यहां दे रखी है बागी यह बेड्रूम यह कीचन खाना बनाने की तयार यह हो रही है तो यह आपको अभी सही दिखा देते हैं यह कीचन बस इसमें सबसे सबसे बिकार जो चीज है वह यह कि इसका सिंग इतना नीचे दे रखा है इसमें ना कमर इतनी दुखने लगती है इतनी जादा जब मैं प्रेगनेंट थी ना तब तो धोया यह नही जाता हीता इतना नीचे इसका सिंग ठीके है कीचन हो गे साइड में यह वातरूं हो गया वह बातरूं सही दे रख़ी अ बड़ा दे रखा है यह वाश्रूम दे रखा है इसको क्या ही बिखाना और यह एक स्टोर्रूम बना रखा है देखो मैं तो सोच चीओ अगर यह तूरूम सेट होता तो हमारा क्या होता इसका यहां पट्याला के क्वार्टर का ना एक्चली सबसे सबसे अच्छा पॉइंट है कि इनके रूम इतने बड़े बड़े है यह आज कप्रे डाले नहीं बारिश पड़ रही है बारिश उपने का वेट हो रहा है इतने जादा मतलब बड़े बड़े रूम दे रखा है ना कि असानी से बंदा एड़्जस कर जाएगा तो जो भी कोई वीडियो डाल देना तक हमने भी पता चल जाए कि हम कौन से एरिया में जा रहे हैं तो जो यह यह उनिट आने वाली है उनको यह वाले कॉर्टर मिलने वाले हैं तो आज के लिए इतना ही आगे हम आपको तिखाएंगे कि हाँ पर क्या क्या है मिलते रहे है थैंक यू बाइ बाइ